Hello everyone, welcome to Babu Silai Center. आज की वीडियो में हम ये अम्ब्रेला कट कुर्ती बनाना सीखेंगे। इस कुर्ती की टोटल लेंथ साढ़े तैंतालीस इंच है, जिसमें कि अपर पोर्शन साढ़े चौदह इंच और लोअर उनतीस इंच का है, यानी कि ट्वेंटी नाइन इंच। और कुर्ती में मैंने हाफ कॉलर लगाई है, तो इसीलिए जो हमारा तीरा है पंद्रह इंच, तो उसका आधा करके साढ़े सात इंच और फिर उसमें हम आधा इंच ऐड करके लेंगे, तो अपना तीरा हम आठ इंच पे काटेंगे और बाकी का नाप हम बीच बीच में डिस्कस करते रहेंगे।
देखिए ये कॉटन फैब्रिक है 2.5 मीटर यानी कि ढाई मीटर। और अगर इसकी लंबाई और चौड़ाई की बात करें तो इसे इस तरीके से खोल के डबल तह में बिछाने पर इसकी लंबाई 48 इंच आ रही है। हम ध्यान देंगे कि 48 इंच जो है वो डबल लेयर में है और जो इसकी विड्थ है वो 44 इंच है। तो पहले हम अपनी चोली का जो अपर पोर्शन है उसका ड्राफ्ट लगाएंगे। उसके लिए देखिए इस तरीके से हम अपने फैब्रिक को फोल्ड करेंगे। ये देखिए अभी डबल फोल्ड में है और फिर दोबारा इसको एक बार फोल्ड करके ये देखिए इस तरीके से ये चार तह में आ जाएगा। अब देखिए यहाँ से ये हमारा फैब्रिक सीधा नहीं है, तो इस तरीके से हम इसे पहले निशान लगा के और फिर काट के सीधा कर लेंगे। अब ये जो क्लोज़ वाली साइड है यहाँ से हम अपने तीरे का निशान लगाएंगे। तो क्योंकि मेरा collar wali kurti है तो यहाँ पे मैं तीरा आठ इंच ले रही हूँ और यहाँ से नीचे मुड्डा साढ़े सात इंच और इन निशानों को मिलाते हुए इस तरीके से एक सीधी लाइन लगा लेंगे। अब यहाँ पे हम अपनी चेस्ट का निशान लगाएंगे। तो जो भी आपकी चेस्ट है, जैसे यहाँ पे मेरी चालीस इंच है, तो चालीस इंच का चौथा हिस्सा दस इंच और दस इंच पे मैं यहाँ एक निशान लगा लूँगी। और ये जो आगे एक इंच बच रहा है ये मेरा मार्जिन होगा, हो सकता है आपका ज़्यादा बचे। अब ये जो कपड़ा है मेरे पास जितना भी आया, जैसे दो इंच, तो इसका हम आधा करेंगे और इसका आधा करने के बाद यहाँ पे एक निशान लगाएंगे तिरछे में और इस निशान से होते हुए इस तरीके से गोलाई दे देंगे। तो ये हमारे मुंडे के पीछे की गोलाई होगी। अब यहाँ से नीचे हम अपने अपर पोर्शन यानी कि जो चोली थी उसकी लंबाई का निशान लगाएंगे। तो वो साढ़े चौदह इंच थी, तो एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे हम और साढ़े पंद्रह इंच पे निशान लगाएंगे। एक इंच एक्स्ट्रा हमने लिया क्योंकि देखिए आधा इंच नीचे सिलने में जाएगा और आधा इंच ऊपर से। तो इस तरीके से साढ़े पंद्रह इंच पे और फिर यहाँ भी साढ़े पंद्रह इंच पे निशान लगा के इस निशान को इस तरीके से सीधा कर लेंगे। अब पहले हम यहाँ से इसे काट के अलग कर लेते हैं और ये जो मोड्डा है इसे भी हम काट लेंगे। ये हमारे पीछे के मोड्डे गोलाई है, अभी हम आगे के मोड्डे की गोलाई देंगे।
और ये जो बीच में जॉइंट है इसे भी देखिए इस तरीके से मैंने अलग कर लिया काट के। अब यहाँ हम अपनी कमर का निशान लगाएंगे। तो यहाँ मेरी कमर छत्तीस इंच है, तो छत्तीस का चौथा हिस्सा नौ, नौ इंच पे निशान लगा के इस तरीके से शेप दे देंगे। अगर आपके पास ये स्केल नहीं है तो आप इंच टेप से भी ये निशान लगा सकते हैं। और ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है यहाँ पे, इसे आप चाहें तो काट के निकाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ प्लीट दूंगी तो इसे नहीं काटूंगी। अब देखिए ये हमारे पास दो पीस आ गए, तो एक पीस हमारा आगे का पोर्शन होगा और एक पीछे का। तो इनमें से किसी भी एक पीस को हम आगे का पोर्शन मानेंगे और उस पर आगे के मोढे की छांट देंगे। तो उसके लिए देखिए ये जो जितना भी आया टोटल उसका हम आधा करेंगे और यहाँ से अंदर की तरफ आधे इंच पे निशान लगा के इस तरीके से गोलाई दे देंगे।
इस गोलाई की वजह से हमारा आगे का मुड्डे का एरिया थोड़ा ज़्यादा हो जाता है। इसके लिए हम यहाँ ऊपर से आधा इंच पे निशान लगा के इसे काट देंगे। लेकिन पहले हम गले का मार्क कर लेते हैं। तो उसके लिए देखिए गले की चौड़ाई ढाई इंच
और लंबाई साढ़े छः इंच। हम ध्यान देंगे कि ऊपर जो हमने आधे इंच का मार्क किया है वहीं से हम गले की लंबाई को नापेंगे। इस तरीके से निशान लगा के आप जो शेप चाहें वो दे सकते हैं। अब हम इसे काट लेंगे। तो ये हमारा गला कट गया और ये जो आगे मोढे की छांट है इसे भी हम काट के निकाल देंगे। अब ये ऊपर का जो हमने आधा इंच मार्क किया था इसे भी हम काट के निकाल देंगे। तो इस तरीके से कट चुका, लेकिन एक काम हमें और करना है, इसे हम एक पे एक रख के सही से बिछाएंगे यहाँ। अब हमें कमर के पास से शेप देनी है थोड़ी सी। यहाँ से ऊपर एक इंच पे मार्क करके, और देखिए ये जितना कमर है
इसका आधा करके यहाँ पे एक मार्क कर लेंगे। और ये जो एक इंच वाला निशान है, ये एक इंच का निशान यहाँ पे भी हम लगा के इसे इस तरीके से मिला देंगे और इस तरीके से शेप देते हुए काट लेंगे।
तो ये इस तरीके से शेप आ जाएगी कमर पे। अब ये पीछे मुझे कॉलर लगाना है तो पीछे की भी थोड़ी सी cutting कर लूँगी मैं गले की, करीब एक इंच नीचे गहराई दे के मैं हल्की सी गुलाई दे दूँगी और इसे cutting कर लूँगी। तो इस तरीके से ये हमारा अपर पोर्शन यानी कि जो ऊपर का चोली वाला हिस्सा है वो कट चुका। अब क्योंकि मुझे टक्स देने हैं ऊपर वाले पोर्शन पे, तो पहले मैं टक्स दूंगी, उसके बाद नीचे का जो अम्ब्रेला है उसे कट करूंगी। तो देखिए उसके लिए अंदर वाली साइड से जो हमारा जिस तरफ से हमने गला काटा है उस तरफ से अंदर की तरफ चार इंच पे मार्क करके और यहाँ से ऊपर की तरफ भी चार इंच पे मार्क करके हम अपनी डॉट का निशान लगा लेंगे, यानी कि प्लीट्स का निशान लगा लेंगे।
कोई भी ऐसी बात जो मैं आपको नहीं समझा पाऊँ तो आप कमेंट के थ्रू मुझे ज़रूर पूछिएगा।
अब दूसरी तरफ भी मार्क करने के लिए इसे हम इस तरीके से रखेंगे और यहाँ थपथपा लेंगे, जिससे कि दूसरी साइड भी मार्क आ जाएगा। अब इसे इस तरीके से पकड़ के हम सिलाई लगा लेंगे और अपने दोनों डॉट्स को इसी तरीके से बना लेंगे। तो इस तरीके से ये देखिए हमारी आगे की डॉट्स आ गई। अब पीछे के पल्ले पे भी हम चाहें तो सेम तरीके से डॉट दे सकते हैं, लेकिन अगर आप कमर के अकॉर्डिंग जो डॉट्स हैं, जो प्लीट्स हैं वो देंगे तो सही रहेगा। जितनी भी आपकी कमर है, जैसे यहाँ पे मेरी नौ इंच कमर थी तो इसका आधा करके मैंने यहाँ पे एक निशान लगाया और इस निशान पे हम अपनी प्लीट्स को देंगे। तो इस तरीके से ये प्लीट जो हमारी बंद वाली साइड है उससे साढ़े चार इंच की दूरी पे आई और अगले पल्ले पे चार इंच की दूरी पे हमने ये प्लेट दी है। और यहाँ से इसे भी चार इंच ऊपर की तरफ ही लेके अपने डॉट का निशान लगा लेंगे। अब जैसे हमने आगे वाले पल्ले पे किया था, इस तरीके से रख के यहाँ थपथपा लेंगे, जिससे कि दूसरी साइड भी निशान आ जाएगा। अब इन डॉट्स को हम सिल लेंगे।
ये हमारी पहली डॉट और ये वाली दूसरी। तो ये देखिए इस तरीके से ये हमारी प्लेट्स आ गई। अब हम नीचे के अम्ब्रेला की कटिंग करेंगे। उसके लिए जितना भी फैब्रिक बचा है इसे मैंने दो तह में बिछा लिया है। ये देखिए इस तरीके से। और ये जो ओपन साइड है, ये जो खुला वाला भाग है, इस साइड हम इस ऊपर अपर पोर्शन को रखेंगे। जो ऊपर वाला हमारा चोली का हिस्सा था उसे रखेंगे इस तरीके से। और देखेंगे कि ये कहाँ पे पूरा आ रहा है, लेकिन पूरा हमें नहीं देखना है। इधर एक इंच और इधर एक इंच, दोनों तरफ एक एक इंच के करीब हमें एक्स्ट्रा छोड़ देना है और ये निशान लगा लेना है। बस अब हम इसे हटा लेंगे। अब ये जो निशान है इन्हें हम देखिए इस कॉर्नर से इंच टेप को रखेंगे। अब जैसे ये निशान बारह इंच पे आया तो बारह इंच पे ही इस तरीके से घुमाते हुए इंच टेप को गोलाई में हम निशान लगा लेंगे। इंच टेप का एक कोना हमें एकदम कॉर्नर पे ही रखना है और 12-12 इंच पे इस तरीके से निशान लगा लेंगे, जिससे कि ये गोलाई के शेप में आ जाएगा। इसे मैं डार्क करके दिखाती हूँ। देखिए ये आ गया। अब अगर हम चाहें तो इस तरीके से इंच टेप से नाप के, या फिर ये जो हमने अपर पोर्शन काटा था इसे इस तरीके से इसकी कमर को इस तरीके से हम रख के नाप के देखेंगे कि ये बराबर आ रहा है कि नहीं। अब जैसे मेरा ये एक इंच बड़ा आ रहा है, लेकिन देखिए जब हम इसे काटेंगे तो क्योंकि ये उरेब है तो ये फैलेगा, इसीलिए इससे हम एक इंच ऊपर की तरफ ही लेंगे।
जैसे 12 इंच पे हमने टिक किया था, 12 इंच पे हमने मार्क किया था पहले, तो अब ये मार्क हम 11 इंच पे करेंगे और यहाँ से भी 11 इंच पे मार्क करके अब इसे हम जैसे हमने पहले गोलाई दी थी वैसे ही गोलाई दे लेंगे।
एकदम कॉर्नर पे इंच टेप को रखते हुए और इस तरीके से घुमाते हुए हम गोलाई दे देंगे। ग्यारह ग्यारह इंच पे ही हमें निशान लगाना है। तो ये वाला हमारा निशान होगा जिस पे हम कटिंग करेंगे। ये देखिए, जो अम्ब्रेला है वो उरेब में कटी है, लेकिन जो हमारा ये वाला पीस है ये हमने उरेब में नहीं काटा है। और इस तरीके से नापने पे अभी के लिए तो देखिए ये इतना बड़ा आएगा। ये देखिए दो इंच के करीब ये बड़ा आया है, लेकिन जब हम इसे इसके साथ जोड़ेंगे तो क्योंकि ये उरेब में है तो ये पूरा आ जाएगा। तो ये जो हमने पहले निशान लगाया ये वाला नहीं, इसे हम नहीं काटेंगे, इस वाले निशान पे हम कटिंग करेंगे। अब हम अम्ब्रेला की लंबाई लेंगे, तो लंबाई हमें यहाँ से लेनी है। तो हमारे अम्ब्रेला की लंबाई उनतीस इंच यानी कि ट्वेंटी नाइन इंच थी, तो उसमें हम एक इंच ऐड करके लेंगे जिससे कि तीस इंच हो जाएगा, क्योंकि आधा इंच नीचे सिलने में जाएगा और आधा इंच ऊपर। अब हम इंच टेप को एकदम टॉप पे लेके जाएंगे। देखिए एकदम कॉर्नर पे मैंने रखा है इंच टेप को और वहाँ पे एक पेपर वेट रख दिया जिससे कि वो दब गया है, वो हिलेगा नहीं। आप चाहें तो किसी की हेल्प ले सकते हैं। अब हम देखेंगे कि ऊपर से लेके ये नीचे तक कितनी लंबाई आ रही है। जैसे यहाँ पे इकतालीस इंच आ गई, तो अब इस तरीके से इंच टेप को आगे की तरफ सरकाते हुए इकतालीस इकतालीस इंच पे हम निशान लगाते जाएंगे। और यहाँ ध्यान रखेंगे कि इंच टेप नीचे की तरफ ना सरके, और इस तरीके से पूरा आगे तक हम निशान लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से ये हमारे निशान आ जाएंगे और इन निशानों पे हम कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए हमने कटिंग कर ली है। अब ये यहाँ पे जुड़ा हुआ हिस्सा है तो इसे भी मैं अलग कर लूँगी काट के। इस तरीके से ये हमारा नीचे का अम्ब्रेला कट चुका। ये देखिए दो पीस में। अब ये जो कपड़ा बचा है यहाँ से हम अपनी बाजू निकाल लेंगे। तो देखिए ये हमारा कपड़ा बचा है, तो जिस तरफ थोड़ी मोटी पट्टी, जिस तरफ से कपड़ा ज़्यादा है उस तरफ से मैं अपनी बाजू को निकालूंगी। इस तरीके से उरेब में हम कपड़े को फोल्ड करेंगे और यहाँ अपनी बाजू का ड्राफ्ट बनाएंगे। इस तरीके से उरेब में बाजू का कटिंग करने पे कोहनी पे खिंचाव नहीं आता और बाजू पहनने में कंफर्टेबल रहती है। देखिए यहाँ पे हम सीधा निशान लगा लेंगे। अगर हमें नहीं पता चलता कि हमें इंच टेप ऐसे रखना है या ऐसे, किस तरीके से ये सीधा होगा, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, देखिए इस तरीके से अपने फैब्रिक को यहाँ बराबर कर रखिएगा और ये जो निशान आएगा यहीं से हम सीधा निशान लगा लेंगे।
अब क्योंकि मुझे बाजू की लंबाई ज़्यादा से ज़्यादा चाहिए तो यहाँ से यहाँ नापने पे जितना भी आएगा, जैसे सत्रह इंच आया तो ये मैं पूरा ले लूँगी। और यहाँ नीचे से भी सत्रह इंच पे निशान लगा के और इसे इस तरीके से सीधा मिला लेंगे।
और यहाँ से अंदर की तरफ साढ़े तीन इंच पे निशान लगाएंगे, यहाँ से भी, और इन निशानों को मिलाते हुए इस तरीके से सीधी लाइन लगा लेंगे। अब देखिए, नॉर्मली जो हम कुर्ती का मुड्डा काटते हैं उससे एक इंच ज़्यादा यहाँ पे हम मुड्डा रखते हैं बाजू का, लेकिन क्योंकि हम उरेब में बाजू को काट रहे हैं तो जितना हमने कुर्ती में मोटा रखा था साढ़े सात इंच, उतना ही साढ़े सात इंच यहाँ पे भी रखेंगे।
अब यहाँ से आगे मार्जिन हम डेढ़ इंच या फिर आप अपने अकॉर्डिंग कितना भी लेके और ऊपर से डेढ़ इंच नीचे इस तरीके से तिरछा मिलाएंगे और यहाँ पे गोलाई दे देंगे इस तरीके से। अब हम इसे काट लेंगे।
वीडियो अच्छी लगने पे इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा जिससे कि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहेंगी। यहाँ से थोड़ी सी आगे वाली छांट भी हम दे देंगे और इस तरीके से ये हमारी बाजू कट जाएगी। अब ये जो कपड़ा बचा है इससे मैं गला बना लूँगी और अपनी हाफ़ कॉलर लगा लूँगी। हाफ़ कॉलर लगाना आप सीखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट के थ्रू ज़रूर बताइएगा। गला बनाने के बाद हम इसका शोल्डर वाला एरिया भी जोड़ लेंगे, यानी कि तीरा। अब देखिए हमें क्या करना है, हमें अपने अम्ब्रेला का एक पीस लेना है और उसे हम इस तरीके से अटैच करेंगे। हम ध्यान रखेंगे कि जो सीधी वाली साइड है वो अंदर की तरफ आमने सामने आओ और इस तरीके से लेके हम इसे सिल लेंगे। देखिए कटने के बाद ये क्योंकि उरेब में होता है तो खुद से स्ट्रेच हो जाता है, फैल जाता है और ये देखिए अब बराबर आ जाएगा। और इसी तरीके से हम दूसरी साइड का अम्ब्रेला भी जोड़ लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसे जोड़ लिया है। अब हम बाजू पे आते हैं। तो पहले हम बाजू की जो मोरी वाला एरिया है उसे इस तरीके से फोल्ड करके सिल लेंगे और दोनों बाजू को हम ऐसे ही सिल लेंगे। और उसके बाद इसकी बाजू देखिए हमें इस तरीके से अटैच करनी है, यहाँ से इस तरफ और यहाँ से इस तरफ। और इसी तरीके से दूसरी बाजू को भी जोड़ लेंगे। तो ये देखिए हमने बाजू जोड़ ली है। अब इसे इस तरीके से रख के हमें फिटिंग देनी है। तो देखिए फिटिंग का निशान मैंने दे दिया है और इसी निशान पे मैं दोनों तरफ सिलाई लगा लूँगी। तो देखिए इस तरीके से आ जाएगा। अब लास्ट में हम इसके घेरे को थोड़ा-थोड़ा फोल्ड करके इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे।
तो इस तरीके से हमारी अम्ब्रेला कट कुर्ती बनके तैयार है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो या आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ इस पर लाइक, शेयर और कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा इसी तरह की और वीडियोस के लिए। बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा जिससे कि आने वाली हर वीडियो की।
अब रहने दो ऐसे बता देख मतलब।